यूपी के गाजीपुर के माफिया डॉन मुख्तार अंसारी की बांदा जेल में तबीयत बिगड़ने के बाद हार्ट अटैक से उनका निधन हो गया। आज मुहम्मदाबाद में मुख्तार अंसारी के जनाजे में हजारों लोगों का हुजूम उमड़ा। इस दौरान उनको सुपुर्द-ए-खाक करने से पहले Kalibagh के कब्रिस्तान में भारी भीड़ देखने को मिली, जिसके बाद नमाज जनाजा की रस्म अदा की गई। नमाज के बाद जैसे ही कब्रिस्तान में मुख्तार अंसारी की बॉडी को ले जाया गया, वैसे ही कब्रिस्तान में भारी भीड़ दाखिल होने की कोशिश करने लगी। इस दौरान काफी हंगामा भी देखने को मिला। कब्रिस्तान में भीड़ को जाने से रोका गया। भीड़ काफी उग्र होती दिखाई दी, जिसके बाद पुलिस ने बल प्रयोग करके हटाया और उनको बाहर किया। मौके पर डी एम सहित प्रशासन के आला अधिकारी मौजूद थे। इस दौरान सिर्फ परिवार वालों को ही कब्रिस्तान में जाने की इजाजत दी गई और फिर मुख्तार अंसारी को सुपुर्द-ए-खाक किया गया। मुख्तार के निधन के बाद गाजीपुर और मऊ समेत पूरे प्रदेश में हाई अलर्ट है। पुलिस ने सभी जिलों पर पहरा बढ़ा दिया है। इस दौरान मुख्तार अंसारी के बेटे उमर अंसारी आए हुए लोगों से अपील करते हुए भी दिखाई दिए कि वो कब्रिस्तान के अंदर जाने की कोशिश ना करें। देखिए कब्रिस्तान में तमाम logo ki bheed.